Welcome my very very precious Pisces. कैसे हैं आप सब Pisces? I really do hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे स्टेट ऑफ माइंड में होंगे। और ये आपकी दिसंबर की जनरल रीडिंग है और इस रीडिंग में सबसे पहले हम आपकी जनरल लाइफ की प्रिडिक्शंस करेंगे कि दिसंबर में आप कैसा फील कर रहे हैं, because December already start हो चुका है, तो कैसा आप फील कर रहे हैं, क्या कुछ चीज़ें कमिंग डेज में हो सकती हैं और क्या एनर्जीज दिख रही हैं आपकी, ये सारी चीज़ें पहले डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम आपके लिए यूनिवर्स के मैसेजेस देखेंगे और यूनिवर्स की गाइडेंस देखेंगे कि यूनिवर्स क्या आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये एक जनरल रीडिंग है, तो उतना ही खुद पे लें जितना आप रिलेट कर पा रहे हैं। ओके, अगर आपको लग रहा है कि अम, कोई पर्टिकुलर मैसेज है जिसे सुन के आपको लगता है कि ये मैसेज तो मेरे लिए नहीं है, तो उस पर्टिकुलर मैसेज को फिर उन लोगों के लिए छोड़ दीजिए जिन लोगों के लिए वो मैसेज है। Okay, so only take what resonates. और यहाँ पे पहला कार्ड जो आया है आपके लिए वो बहुत ही सुंदर आया है, ace of pentacle. Ace of pentacle basically कोई अपॉर्चुनिटी है आपकी लाइफ में वो आते हुए बता रहा है। कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी जो बहुत ही नेचुरली आपके सामने एकदम एविडेंटली आ जाएगी और ये अपॉर्चुनिटी आपके करियर और फाइनेंसेस से मोस्टली रिलेटेड है। आपके पैसे, आपकी मटेरियल थिंग्स, you know, घर, गाड़ी टाइप की चीज़ें, आपके फाइनेंसेस या आपका करियर, आपका बिजनेस, आपकी स्टडीज़, इन सब चीज़ों से रिलेटेड कोई कोई अपॉर्चुनिटी आपको दिसंबर में या तो बहुत ही नेचुरली आपके सामने आ सकती है या तो आपको बहुत ही केयरफुली देखना पड़ेगा और ये अपॉर्चुनिटी आपको दिख जाएगी। ये अपॉर्चुनिटी आपके दिमाग में आया हुआ कोई आइडिया भी हो सकता है, आपके दिमाग में आई हुई कोई एपिफनी भी हो सकती है कि मुझे करियर में ये कर लेना चाहिए तो आगे मेरा फ्यूचर बहुत अच्छा हो सकता है। ये भी एक अपॉर्चुनिटी ही होती है। तो आसपास अच्छे से देखिएगा, करियर ग्रोथ, पैसों से रिलेटेड कुछ अपॉर्चुनिटी या कुछ आइडिया या फिर कोई एक रास्ता नया नज़र आ सकता है Pisces. ओके, दूसरा मैसेज है सिक्स ऑफ कप्स का। सिक्स ऑफ कप्स का मैसेज बेसिकली यहाँ पे बता रहा है कि पास्ट से कोई फ्रेंड है जो रिटर्न आपकी लाइफ में आ सकता है, कोई ऐसा पर्सन वापस आ सकता है जिससे आप बहुत समय से मिले नहीं हैं। और ये बिल्कुल भी आपकी रोमांटिक लाइफ से रिलेटेड हो बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। पास्ट का कोई फ्रेंड आपकी लाइफ में वापस आ सकता है, किसी फ्रेंड का बहुत समय बाद आपके पास कॉल आ सकता है, किसी एक्विंटेंस का आपके पास कॉल आ सकता है, आप अचानक किसी से मिल जाएं जिससे आप पहले बहुत टाइम से नहीं मिले हैं, तो ये रिटर्न ऑफ एनर्जी है जो आपकी लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट में आ सकती है। कोई पास्ट का पर्सन दोबारा लाइफ में अपीयर होते हुए दिख रहा है pisces दिसंबर में ओके? और ये एनर्जी अच्छी होने वाली है तो I don't think so कि ये कोई ऐसा पर्सन होगा जिसे आप देखना नहीं चाहते हैं, ये कोई ऐसा पर्सन है जिसे देख के आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हैं ओके? और उसके बाद जो आपके लिए कार्ड आया है वो पेज ऑफ पेंटिकल का है। तो पेज ऑफ पेंटिकल बेसिकली अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करना, नए कोर्सेज लेना, नई स्किल्स सीखना, नए करियर में इंटरेस्ट लेना, नए करियर पे रिसर्च करना, किसी नई चीज़ पे रिसर्च करना जो कि आपकी सेल्फ ग्रोथ से रिलेटेड हो सकती है या अगेन आपके करियर से रिलेटेड हो सकती है। तो हो सकता है कि आप इस महीने रिसर्च करें कि आपको कौन सी गाड़ी ख़रीदनी है नए साल पे, <laughs> या फिर आप रिसर्च करें कि आपको कौन कौन से कोर्सेज़ लेने हैं, आपको कौन सा कॉलेज ज्वाइन करना है, आपको कहाँ पे अपनी जॉब के लिए अप्लाई करना है। ये नई बिगनिंग से पहले वाले इंटरेस्ट की एनर्जी होती है कि न्यू बिगनिंग अभी हुई नहीं है, पर आप इंटरेस्ट से देख रहे हैं कि आगे क्या होगा, आगे क्या करना चाहिए, you know, और उसके बारे में रिसर्च कर रहे हैं, स्टडीज़ कर रहे हैं या फिर पढ़ाई कर रहे हैं। मतलब कि ये एनर्जी है कि अगर अगले साल कोई आपकी इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है तो शायद आप उसके लिए कोचिंग क्लासेस लगाएंगे या फिर पढ़ाई शुरू कर देंगे। Are you getting me? तो ये इनिशियल रिसर्च की, एजुकेशन की कोई ऐसी चीज़ जिसमें आप इंटरेस्ट ले रहे हैं जो आगे आगे जाके आपके लिए अबंडेंस क्रिएट कर सकती है। तो नए कोर्सेज यस आप ले सकते हैं, कुछ नया आप करते हुए दिख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे है नाइट ऑफ वांस की एनर्जी। नाइट ऑफ वांस की एनर्जी बहुत ज़्यादा हाईली मोटिवेटेड आप फील करने वाले हैं pisces. ये आपका मोटिवेशन है जो I don't know कहाँ से आ रहा है, ये आपका इंस्पिरेशन है, ये आपके अंदर का फायर है और ये फायर ये फायर आपको फोर्स करेगा लाइफ में कुछ करने के लिए, एक्शन लेने के लिए। गो गेटर की एनर्जी है कि आप कुछ अचीव करना चाहते हैं, अपने ड्रीम्स को चेस कर रहे हैं, एकदम कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं और एक्शन लेने के मोड में आप दिख रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा फायर आपके अंदर दिख रहा है जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है ये फायर। तो हाईली मोटिवेटेड आप दिख रहे हैं अपनी ज़िंदगी सुधारने के लिए। ये ऐसा हो सकता है मुझे अपनी लाइफ चेंज करनी है, you know, अचानक से आपके दिमाग में थॉट है, अचानक से आधी रात की में आपके दिमाग में थॉट है कि मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी चेंज करनी है। मतलब अचानक से आपके लाइफ में आपके दिमाग में थॉट है कि मुझे अपना घर साफ़ करना है या फिर मुझे पढ़ाई करनी है या फिर मुझे बिज़नेस शुरू करना है अपना। तो ये कुछ हाईली मोटिवेटिंग या इंस्पिरेशनल कुछ हो रहा है आपके अंदर जो आपकी लाइफ में एक डिफरेंस क्रिएट कर रहा है, जो आपकी लाइफ को बदलने का पावर रखता है। तो बहुत ही पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। यहाँ पे अगेन एक बहुत प्यारी एनर्जी आई है और ओ my God, इस कार्ड को देखिए कितना हेवनली है ये कार्ड।
टेन ऑफ कप्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग इमोशनल फुलफिलमेंट बताता है। एक एस्पेक्ट इमोशनल फुलफिलमेंट आपके रिलेशनशिप से भी आ सकता है, but at the same time emotional fulfilment आपके किसी भी ड्रीम के पूरे होने से भी आ सकता है। तो आप इमोशनली बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, इमोशनली बहुत ही फुलफिल्ड फील कर रहे हैं। नो मैटर पिछले महीने आप क्या फील कर रहे थे, यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं आपकी लाइफ में कि इमोशनली आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं, सुकून में हैं। Uh, कुछ लोग आप में से डिवाइन ब्लिस हो सकता है फील कर रहे हो, सेटिस्फैक्शन अपनी लाइफ में फील कर रहे हो, आप बस खुश हो, you know, अपनी लाइफ को लेके एक्साइटेड हो, तो वो सारी एनर्जी <coughs> सॉरी आई एम सॉरी दिख रही है। और यहाँ पे हमारे पास क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आपकी एनर्जी है, कैंसर, pisces और स्कॉर्पियो की एनर्जी। तो इवन दो कई बार ये एनर्जी ये भी दिखा सकती है कि आपकी लाइफ में कोई कैंसर, pisces या स्कॉर्पियो है, but at the same time ये एनर्जी आपकी एनर्जी है। तो ये बता रही है कि आप किसी चीज़ को नर्चर कर रहे हैं। किसी चीज़ को नर्चर करना मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को नर्चर करना मतलब कि आ, कोशिश करती हूँ समझाने की, आपके हाथ में एक कप है, ये कुछ है जिसे आप नर्चर कर रहे हैं। मतलब कि जैसे आप जब एक पौधा लगाते हैं तो उसे पानी देते हैं और you know जो भी चीज़ें करते हैं कि वो अच्छे से ब्लूम हो सके, उसको नर्चरिंग बोलते हैं। जो मदर्स होती हैं अपने बच्चों का जैसे कि ध्यान रखती हैं, उससे नर्चरिंग, मतलब कोई चीज़ जो आपके दिल के बहुत ही करीब है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, उसे आप ग्रो करवाने की कोशिश कर रहे हो, आप उसका ध्यान रख रहे हो। तो ये आपका कोई ड्रीम भी हो सकता है, you know. Again एक बहुत ही अगर सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको देने की कोशिश करूँ pisces, तो ये ऐसा भी हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर आपकी एग्ज़ाम हो और आप अपना पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पे रख रहे हो, आप ध्यान रख रहे हो कि आप टाइम पे स्टडीज़ कर रहे हो, अपनी स्टडीज़ पे फोकस कर रहे हो, तो आप अपने ड्रीम को नर्चर कर रहे हो, संभाल के रख रहे हो, अपने ड्रीम को पूरा कराने की कोशिश कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील कर रहे हो उस चीज़ को लेके। तो यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ है जो आपके दिल के बहुत ज़्यादा करीब है और आप उस चीज़ को नर्चर करेंगे, ग्रो करने की कोशिश करेंगे उस चीज़ को, और बहुत ही ज़्यादा प्यारी एनर्जी है। आप मेल हैं चाहे आप फीमेल हैं, फ़र्क नहीं पड़ता है, बट ये बहुत ही केयर, किसी की केयर करना, अपने सपनों की केयर करना, अपने खुद की केयर करना, सेल्फ लव, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिख रही हैं। अगर आप मदर्स हैं तो हो सकता है अपने बच्चों की आप केयर करें। अगर आपके अम, आपके आ, हो सकता है कुछ लोग अपने पार्टनर की केयर करें, हो सकता है कुछ लोग अपने पेरेंट्स की केयर करें, उनका ध्यान रखें, या फिर ये लिटरली आपका कोई ड्रीम हो सकता है। उसके बाद यहाँ पर है एट ऑफ कप्स की एनर्जी। एट ऑफ कप्स की एनर्जी, दिसंबर में आप कुछ प्रेयर्स कर रहे हैं, दिसंबर में आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हैं, एक मिसिंग पीस आपकी लाइफ का, उसके लिए आप प्रेयर्स कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे सारे कप्स रखे हुए हैं, एक कप मिसिंग है यहाँ पे, एक कप यहाँ पे मिसिंग है, एक खालीपन है लाइफ में, एक वॉइड है लाइफ में, और यहाँ पे शूटिंग स्टार दिख रहा है और उस ये शूटिंग स्टार रिप्रेजेंट कर रहा है कि आप एक विश यूनिवर्स के सामने रख रहे हैं या फिर मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक लाइफ का खालीपन है। कभी-कभी ये खालीपन या वॉइड आपको परेशान करता होगा कि ये चीज़ बस मिसिंग है लाइफ में, बस ये चीज़ और मिल जाए। कुछ लोगों को ऐसा हो सकता है कि ऐसा लगे कि चलो सब कुछ तो ठीक है, सब चीज़ के लिए तो मैं खुश हूँ, पर बस लाइफ में पैसा नहीं है जितना पैसा चाहिए। तो हो सकता है आप वो कमाने की कोशिश करें, वो मिसिंग पीस आपकी लाइफ का। या फिर हो सकता है कि आपके पास पैसा हो, आप पैसों को लेके वरीड नहीं हो, आप सेटिस्फाइड हो जितने भी पैसे आपको लाइफ में मिल रहे हैं, बट आप सोच रहे हो प्यार की कमी है लाइफ में, बस ये और मिल जाए। <laughs> तो ऐसे किसी चीज़ के लिए आप इंटेंशन रख रहे हैं। कुछ भी हो सकता है, जॉब हो सकती है, आपकी लव लाइफ हो सकती है, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो सकती है, आपकी मेंटल हेल्थ हो सकती है कि बस ये मुझे एनजाइटी होना बंद हो जाए, बाकी तो मुझे सब ठीक है। तो ये कुछ भी मिसिंग पीस है जिसके लिए आप इंटेंशन रख रहे हैं और ये बहुत ही प्यारी एनर्जी है। दूसरा हमारे पास कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून का, and I love this deck क्योंकि इसमें व्हील ऑफ फॉर्चून मैजिशियन के साथ में आता है। Wheel of fortune card basically ये बताता है कि आपकी लाइफ चेंज हो रही है या फिर आपकी डेस्टिनी चेंज हो रही है, you know destiny में परिवर्तन आ रहे हैं आपके। और ये जब व्हील घूमती है तो ये हमेशा पॉजिटिव साइड में घूमती है, मतलब कि आ, कुछ ऐसी चीज़ लाइफ में हो रही है जो कि बहुत ज़्यादा आपके लिए पॉजिटिव रहेगी। बट ये वाला व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड मैजिशियन के साथ आया है और दोनों एनर्जी बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्टरी एनर्जी है। मतलब कि मैजिशियन जब कार्ड आता है तो ये बताता है कि आप मैनिफेस्ट करके अपनी लाइफ को चेंज कर रहे हैं, मतलब कि आप डेलिबरेटली आप खुद से अपनी ज़िंदगी को चेंज कर रहे हैं अपने पॉजिटिव एटीट्यूड से, मेडिटेशन करने से, अपनी अफर्मेशन बोलने से, अपनी प्रेयर्स करने से, अपने फेथ रखने से। आपकी एनर्जीज आपकी ज़िंदगी और डेस्टिनी को चेंज कर रही हैं। पर जो व्हील ऑफ फॉर्चून होता है वो बताता है कि आपकी डेस्टिनी आपकी लाइफ को चेंज कर रही है। समझ रहे हो आप दोनों में डिफरेंस है कि आप कुछ नहीं कर रहे हो पर आपकी डेस्टिनी आपकी लाइफ को पॉजिटिवली चेंज कर रही है। बट यहाँ पे क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ में मैजिशियन है तो ये समझ में आ रहा है कि आपकी प्रेयर्स, आपके मैनिफेस्टेशन, आपके मेडिटेशन या जो कनेक्शन आपका डिवाइन से है उसके कारण आपकी लाइफ में मेजर पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। तो ये पॉजिटिव चेंजेस आप दिसंबर में फील भी कर सकते हैं, इवन दो आपके दिमाग का एक पार्ट अभी भी लैक मेंटालिटी में है क्योंकि लाइफ में कुछ मिसिंग है और वो खल रहा है, वो चीज़ बुरी लग रही है, but at the same time आप अपने फेथ या प्रेयर्स या कुछ कुछ आप ऐसा कर रहे हैं, कुछ आप अपनी लाइफ में ऐसा या आप एक्शंस ले रहे हो, कुछ आप ऐसा कर रहे हैं कि आप अपनी खुद की डेस्टिनी को पॉजिटिवली चेंज कर रहे हैं। तो चेंजेस आ रहे हैं और ये बड़ी चीज़ें हैं, ये बड़े इवेंट हैं और हम कर रहे हैं मंथली रीडिंग्स, तो ज़रूरी नहीं है कि ये बड़े चेंजेस आपको दिसंबर में ही महसूस होने ल-, दिसंबर में ही ये चेंजेस हो जाएं ये ज़रूरी नहीं है, पर महसूस ज़रूर होने लगेंगे, कुछ ऐसी फीलिंग आएगी कि कुछ अच्छा हो रहा है मेरे साथ। <laughs> और जब भी ऐसी फीलिंग आती है ना कि कुछ अच्छा हो रहा है मेरे साथ या आपको पॉजिटिव फील होने लगता है, तो समझ जाइए कि आपका मैनिफेस्टेशन या आपकी विश बहुत ही जल्दी पूरी होने वाली है। ओके, और यहाँ पे जो दूसरा कार्ड है वो बहुत ही अमेजिंग सा एम्परर का कार्ड है। आप हैं वाटर साइन पर आप दिख रहे हैं एम्परर की एनर्जी में। एम्परर की एनर्जी मल्टीपल चीज़ें डिपिक्ट कर सकता है, बट बेसिकली एम्परर की energy boldness, confident, authority depict करती है। एम्परर एम्परर कौन होता है? एम्परर is someone जो सारे किंग्स को भी रूल करता है। तो जितने भी king of pentacle, this and that, queen of this and queen of that, उन सबसे सुपीरियर एम्परर होता है। तो दिसंबर में एक पॉइंट पे आप ऐसे आते हुए दिख रहे हैं कि हमने यहाँ पे देखा था कि आप नाइट ऑफ वांड्स से मोटिवेटेड फील कर रहे हैं, बट एम्परर से आप एम्पावर्ड फील कर रहे हैं दिसंबर में और बोल्ड फील कर रहे हैं, कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं। आपको पता है कि जो चीज़ें आप चाहते हैं लाइफ में वो ज़रूर होंगी। ये इस लेवल की एनर्जी है। At the same time emperor तब भी आता है जब आप अपनी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे होते हैं, आप अपनी फैमिली का ध्यान रखते हैं, आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आप उन इस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कर रहे हैं, चाहे वो आपके घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, आपके जॉब की हो, आपके बिजनेस की हो, या फिर आपकी खुद की लाइफ की हो। तो अथॉरिटी यहाँ पे दिख रही है, कॉन्फिडेंस दिख रहा है, मैच्योरिटी दिख रही है, बोल्डनेस दिख रही है, प्रैक्टिकल डिसीजंस लेना, you know, ये सारी चीज़ें आप पावर में दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है हाथ में आपके कोई मैजिक है और आपने खुद के अंदर के मैजिक को पहचान लिया है, you know, अपने पोटेंशियल को पहचान लिया है या फिर अपने पावर को पहचान लिया है। उसके बाद यहाँ पे सन की एनर्जी है। सन की एनर्जी हैप्पीनेस, पॉजिटिविटी, सारी अच्छी चीज़ें। This is the happiest card of the deck. इससे खुशी भरा कार्ड कोई नहीं है। सन जो हमारी लाइफ में पॉजिटिव, पॉजिटिविटी लेके आता है, एक vital life force, you know, जो अर्थ पे हर चीज़ को, um, हर चीज़ को जान देती है। अगर अर्थ पे सन नहीं होता, एक पर्टिकुलर तरीके से रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा होता, तो हम में से किसी की भी लाइफ नहीं होती। तो सन वो पॉजिटिविटी है क्रिएशन की, हैप्पीनेस की, पॉजिटिविटी की, होप, लाइफ में होप रखना, लाइफ में पॉजिटिव सोचना। तो अगेन बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड में आप दिख रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो आपको पॉजिटिव करेंगी, जो बहुत ही अच्छी फील होंगी, सुकून आप फील करेंगे, पॉजिटिव आप फील करेंगे। एक बहुत ही अजीब सी अजीब सी खुशी लाइफ में दिख रही, कुछ नएपन की खुशी, किसी टाइप की खुशी, मुझे नहीं पता। उसके बाद यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है।
सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी यहाँ पे आपको बोल रही है कि आपको मॉरली करेक्ट रहना है दिसंबर में और लाइफ में हमेशा। चाहे लोग कुछ भी आपके साथ करके जाएं, ये कोशिश करिएगा कि आपके कर्मास हमेशा क्लियर, अ, रहें। सबसे पहले कोई भी ऐसे काम में हमें इन्वॉल्व नहीं होना है जो गलत है, चाहे वो मॉरली गलत हो या फिर वो लीगली गलत हो, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। At the same time seven of, uh, swords बताते हैं कि लाइफ में आपके कुछ ऐसे लोग हैं जिनके फॉर श्योर आपके लिए इंटेंशंस अच्छे नहीं हैं, जो आपकी एनर्जीज़ को जिंक्स करते हैं, नज़र लगाते हैं, या फिर हमेशा ये सोचते रहते हैं कि pisces की लाइफ में क्या हो रहा है, कहीं बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं हो रहा है pisces की लाइफ में। तो ये कार्ड, अम, बताता है कि ऐस-, ऐसी एनर्जी से दूर रहना है और, अ, अपनी खुशियों को, अपने गोल्स को, अपने मोटिवेशन को हर किसी के साथ में शेयर नहीं करना है। और यहाँ पे फूल की एनर्जी है, फूल की एनर्जी न्यू बिगनिंग्स बताती है या फिर लीप ऑफ फेथ लेके किसी नए सिरे से ज़िंदगी को शुरू करना भी बताती है। तो हो सकता है आप पूरे होप के साथ, फेथ के साथ अपनी लाइफ में एक रीस्टार्ट करें और किसी एक पर्टिकुलर नए रास्ते पे भी आप जा सकते हैं। हो सकता है कि आप रीस्टार्ट करें, चेंज ऑफ आपका रूटीन हो सकता है, कोई नई जॉब ज्वाइन करना हो सकता है, कोई नया रूटीन ज्वाइन करना हो सकता है। बस आपको इससे बच के रहना है। और ये चीज़ है आपका आलसपन, आपकी, आपका प्रोक्रेस्टिनेशन, आपका लेजीनेस और, um, आपका कोई एडिक्शन, you know. तो बस सेल्फ सेबोटाज से बचना है। खुद हमारे खुद की हैबिट्स जो हमारी लाइफ को ख़राब करती है उनसे आपको बस बच के रहना है। उसके बाद यहाँ पे एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। Ace of swords, knight of swords की, सॉरी, यहाँ पे नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। और नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी बहुत ही फास्ट मूविंग होती है। फास्ट मूविंग एनर्जी जब लाइफ में आती है तो लाइफ में जल्दी जल्दी चीज़ें चेंज होती हैं। तो अगेन, आ, ये कार्ड बता रहा है कि आपकी लाइफ में काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं। और उसके बाद सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, सेवन ऑफ सेवन ऑफ वांस की एनर्जी है, सेवन ऑफ वांस की एनर्जी। <laughs> ओह माय गॉड, मेरे दिमाग में पता नहीं क्यों ये थॉट आया। आप यहाँ पे, अ, अपना वान लेके खड़े हुए हैं, अगर कोई लाइफ में आके आपको परेशान करने की कोशिश करेगा, आप, आपको इरिटेट करने की कोशिश करेगा, आपको डोमिनेट करने की कोशिश करेगा, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट पे उंगली उठाने की कोशिश करेगा, तो आप एकदम वॉरियर पोजीशन में खड़े हैं कि कोई मेरी लाइफ में अगर कोई आया और मेरी लाइफ में किसी ने इंटरफेयर करने की कोशिश किया, मुझे परेशान किया, तो मैं अपना डंडा लेके बस खड़ी हूँ एकदम अटैक करने के लिए। <laughs> Oh my God, तो आप, आप हेल्दी बाउंड्रीज मेंटेन करके रख रहे हैं। ये वो महीना नहीं है कि लोग आपको आके तंग करें, इरिटेट करें, परेशान करें। आप किसी की भी एस एच आई टी बिल्कुल भी नहीं लेने वाले हैं, because आप बहुत ज़्यादा पावरफुल, um, या कॉन्फिडेंस में या बोल्डनेस में खड़े हुए दिख रहे हैं। आप किसी की भी कोई भी फालतू की बातें बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये बहुत ही प्यारी एनर्जी है, because जब वाटर साइन इतने ज़्यादा एम्पावर्ड दिखते हैं तो मु-, मेरी ये फेवरेट चीज़ है लाइफ में कि वाटर साइन को इतना एम्पावर्ड देखना।
क्योंकि अक्सर वाटर साइन बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होते हैं और कोई भी फिर इमोशनल, आपकी इमोशनल होने का फ़ायदा भी उठाने लगता है। तो यहाँ पे आपने डिसाइड किया है कि आप किसी को अपना फ़ायदा उठाने नहीं देंगे और ये बहुत ही प्यारी सी एनर्जी, एकदम वॉरियर एनर्जी में आप स्टैंड कर रहे हैं, विच इज़ वेरी नाइस। हमारे पास है you should accept valid criticism. Okay, ये कार्ड बहुत ही आ, अच्छा है बिकॉज ये बताता है कि आपको अगर कोई क्रिटिसाइज़ कर रहा है बट अगर उसका क्रिटिसिज्म वैलिड है तो उस क्रिटिसिज्म को ज़रूर लें। जैसे कि हमारे पेरेंट्स अक्सर हमें बोलते हैं कि दिन भर फ़ोन में लगे रहते हो इसीलिए तुम्हारी लाइफ में ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। <laughs> तो अब हम सुन के तो बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं, बट अगर उनकी बातों को हम अच्छे से समझें तो एक्चुअली वो बहुत ही वैलिड क्रिटिसिज्म है, क्योंकि एक्चुअली हम फ़ोन में अपना बहुत ज़्यादा कभी-कभी टाइम वेस्ट कर देते हैं, you know. तो कहीं से कोई क्रिटिसाइज़ कर रहा है आपको तो देखिएगा कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उससे ट्रिगर हो रहे हैं पर उस बात में थोड़ी सी सच्चाई हो, you know. उसके बाद है फेयर मैन। यहाँ पे कोई मेल फिगर आपकी लाइफ में दिख रहे हैं जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट रहेंगे pisces. तो कोई मेल फिगर है यहाँ पे, आ, ये कोई भी हो सकते हैं, आपके फ्रेंड, आपके बॉस, आपके कलीग। ग्रेट पैशन। आप में से काफ़ी सारे लोग अपने पैशन को फॉलो करने वाले हैं दिसंबर में, चाहे वो पैशन आपके वर्कआउट करने का हो, चाहे वो पैशन आपके आर्ट का हो, चाहे वो पैशन कुकिंग का हो, कुछ ना कुछ है जो आपको बहुत ही ज़्यादा पैशनेट कर रहा है और आप खुश हैं इस चीज़ को करके। ग्रेट वरी ओवर नथिंग। <laughs> यहाँ पे दिख रहा है कि आप लोग कई बार ओवर थिंकिंग करते हैं, कई बार इतनी टेंशन ले लेते हैं लाइफ को लेके, बट इतनी टेंशन लेने की तो कोई बात ही नहीं है pisces. तो अगली बार नेक्स्ट टाइम जब लाइफ में बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेके टेंशन हो तो खुद से पूछिएगा कि इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत है भी या नहीं है कि हम फालतू में इतनी टेंशन ले रहे हैं, you know. Spiritual guidance, protection from harm. तो देखिए यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ड्स आया था और अक्सर जब सेवन ऑफ सॉर्ड्स आता है ना तो ये कार्ड साथ में आता ही है, मैं इतने महीनों से नोटिस कर रही हूँ। तो यहाँ पे जैसे हमने देखा था कि कोई पर्सन है जिसकी एनर्जीज आपकी टुवर्ड्स अच्छी नहीं है, you know, जो भी हमने डिस्कस किया था, यहाँ पे आपकी जो स्पिरिचुअल टीम है, जिस भी एनर्जी में आप बिलीव रखते हैं, अगर आप गार्डियन एंजल्स में रखते हैं, यूनिवर्स में रखते हैं, या फिर जिस भी रिलीजन को आप फॉलो करते हैं, यहाँ पे वो डिवाइन एनर्जी आपको प्रोटेक्ट कर रही है और आपको गाइडेंस भी दे रही है, कंटिन्यूसली आपको रास्ता भी दिखा रही है pisces कि क्या करना ठीक है, क्या नहीं करना है। एट द सेम टाइम किसी भी प्रोटेक्शन से, किसी भी हार्म से ये एनर्जी आपको प्रोटेक्ट भी कर रही है। रेनबो का कार्ड है, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि रेनबो का कार्ड पिछले मंथ भी आपके लिए आया था। बेसिकली ये कार्ड बताता है कि the most difficult part of a situation is over. आपने जो भी सिचुएशन अभी तक ख़राब लाइफ में देखी थी, अब वो ओवर हो चुकी है, अब वो ख़त्म हो चुकी है। तो जो डिफ़िकल्टी थी लाइफ की ऑलरेडी उस फेज़ से आप निकल चुके हैं। अब जो आपका लाइफ का फेज़ आएगा उसमें आपको इतनी ज़्यादा परेशानी या डिफ़िकल्टी हैंडल करना नहीं पड़ेगी okay you will receive a gift December में आपको कोई कुछ गिफ्ट दे सकता है। और यहाँ पे फिर से ये लायन की एनर्जी और फायर की एनर्जी आ गई है और यहाँ पे लिखा हुआ है टाइम टू एक्ट. सो December बहुत ही एक्शन ओरिएंटेड है, काम निपटाने का मंथ है, काम करने का मंथ है, काम पे फोकस करने का मंथ है। सी आपका दिसंबर शांत महीना नहीं है, आपका दिसंबर फायरी महीना है, मतलब एक्शन का महीना है, गो फॉर it वाला महीना है, do it वाला महीना है, ठीक है। तो एक्शन लीजिए, एक्ट करिए दिसंबर में, अपने काम करिए जो काम आपके लिए करना इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है pleasure with a close friend. आपकी लाइफ में कुछ क्लोज फ्रेंड्स दिख रहे हैं जिनके साथ आप बहुत ही अच्छा समय बिताएंगे। ये लोग अच्छे दिख रहे हैं जो आपके आसपास हैं। Temptation will test you. See this is how it works. मैं क्यों इतनी सरप्राइज रह जाती हूँ। सेवन ऑफ सॉर्ड्स आया था, यहाँ पे प्रोटेक्शन का कार्ड आया था, यहाँ पे डेविल है और यहाँ पे टेम्पटेशन का कार्ड आ गया है। टेम्पटेशन ही डेविल एनर्जी होता है। टेम्पटेशन आलसपन दिखाने का टेम्पटेशन, टेम्पटेशन कुछ गलत काम करने का टेम्पटेशन, अल्कोहल कंज्यूम करने का टेम्पटेशन, किसी ऐसे इंसान से बात करने का जिससे हमें बात नहीं करनी चाहिए। तो टेम्पटेशन आपको टेस्ट करेगा दिसंबर में, आपका आलसपन आपको टेस्ट करेगा, आपका प्रोक्रेस्टिनेशन आपको टेस्ट करेगा, आपकी नेगेटिव थिंकिंग आपको टेस्ट कर सकती है, आपके लाइफ को लेके डाउट्स आपको टेस्ट कर सकते हैं। तो किस टेम्पटेशन पे आप गिव इन कर देंगे या किस पे नहीं करेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बट लाइफ में टेम्पटेशन हमेशा रहेंगे। आपको टेम्पटेशन नहीं, आपको डिसिप्लिन पे फोकस करना है। ओके, जितने आप लाइफ में डिसिप्लिन रहेंगे। सी मोटिवेशन भी आता जाता रहता है। आपने कुछ देख लिया, आपने ये रीडिंग देख ली, आप थोड़ी देर के लिए मोटिवेटेड हो गए, बट कल क्या करोगे, परसों क्या करोगे? तो उस टाइम पे discipline is the most important thing because motivation is temporary and discipline is forever. तो डिसिप्लिन रहिए। कोई भी टॉक्सिक एनर्जी आपकी लाइफ को सेल्फ सेबोटाज करवा दे। पोटेंशियल तो बहुत ज़्यादा है पर हमारे आलसपन के कारण हम लाइफ में कुछ कर नहीं पा रहे हैं। अगर ये चीज़ है तो दिस इज़ बैड. ओके, खुद के हाथ से लाइफ बिल्कुल मत ख़राब करना अपनी। Someone working against you behind your back. कोई पर्सन है जो नहीं चाहता कि आप लाइफ में सक्सेसफुल हों, ऐसी एनर्जी से दूर रहिए प्लीज़। ओके, यहाँ पे कुछ प्लान्स थे जो पहले अनसक्सेसफुल हुए थे आपके, बट अगेन उस जगह को नए प्लान्स रिप्लेस करने वाले हैं। पहले हम कुछ काम करते थे, वो काम हमारा वर्कआउट नहीं हुआ, तो कुछ नई चीज़ आएगी लाइफ में, कुछ नया न्यूनेस आएगा लाइफ में और एक और चांस मिलेगा उस पर्टिकुलर एस्पेक्ट को सुधारने का। टेक केयर, वापस से लोग दिख रहे हैं, मुझे बोलना भी नहीं है कि इस कार्ड में क्या है। वापस से आपके आसपास लोग दिख रहे हैं जिनकी, जिनके इंटेंशंस आपके लिए अच्छे नहीं हैं। इन लोगों को इग्नोर करें। अगेन सेम चीज़ें इम्प्लीमेंट होगी यहाँ पे, इन लोगों को इग्नोर करें, अपने सीक्रेट्स किसी से शेयर ना करें, अपनी लाइफ की प्लानिंग किसी से शेयर ना करें, जब तक कोई काम सक्सेसफुल नहीं हो जाता उसके बारे में लोगों से डिस्कस ना करें। Parting of ways in either romance और बिजनेस, किसी ची-, किसी एक पर्सन से या किसी एक सिचुएशन से या किसी एक कम्युनिटी से आप डिस्टेंस बनाते हुए दिख रहे हैं दिसंबर में। um, कोई ग्रुप ऑफ पीपल हो सकते हैं जिनके साथ पहले आप उठते बैठते हो, शायद आप उनसे डिस्टेंस बना लें, या फिर किसी एनर्जी से आप डिस्टेंस बनाते हुए दिख रहे हैं जो आपके लिए पहले टॉक्सिक थी। और यहाँ पे अनाउंसमेंट का कार्ड है, कुछ अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है दिसंबर में, कुछ पॉजिटिव चीज़ें सुनने को मिल सकती हैं, कुछ अनाउंसमेंट हो सकते हैं, you know, तो कुछ मेजर चीज़ या न्यूज़ आपको सुनने में मिल, को मिलेगी जो कि या तो आपसे रिलेटेड हो या फिर आपके आसपास के किसी पर्सन से रिलेटेड। कुछ अनाउंसमेंट हो रहा है जो कि इम्पोर्टेंट है। अब डिवाइन मैसेजेस देखते हैं आपके लिए Pisces. Okay, oh my God, हम इस बारे में बात ही कर रहे थे और इससे रिलेटेड ही पहली गाइडेंस आई है। नो मोर प्रोक्रेस्टिनेटिंग। प्रोक्रेस्टिनेशन बंद करिए, मतलब आलसपन बंद करिए, कामों को टालना बंद करिए। दिमाग में इतने सारे आइडियाज़ तो आ रहे हैं पर हम कुछ कर नहीं रहे हैं हमारे आलसपन के कारण या फिर हमारे डिस्ट्रैक्शन के कारण, क्योंकि हमारा दिमाग डिस्ट्रैक्टेड है। तो प्रोक्रेस्टिनेशन से निकलें। हम्म, ओके, तो आलसपन, लेजीनेस, अपने पोटेंशियल को वेस्ट नहीं करना है। Follow your, follow your passion when it comes to your career. Okay, आप में से कुछ लोग अगर अपने पैशन को करियर बनाना चाहते हैं और कुछ साइड में अपने पैशन से रिलेटेड कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो जस्ट गो फॉर it. अम, अगर आप अपने पैशन को करियर बनाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये ग्रीन सिग्नल है, आप बिल्कुल ऐसा कर सकते हो। Okay, so just go for it. और इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत ही स्टेबल जॉब छोड़ के आप, अम, इस मैसेज को सुन के वो काम करने लग जाएं। साइड में शुरू करिए पहले, धीरे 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 करके उसकी प्रैक्टिस करिए, धीरे धीरे उस चीज़ को ग्रो करना शुरू करिए। Being distracted and failing to see a magical opportunity. आप में से कुछ लोग इतने ज़्यादा लाइफ में डिस्ट्रैक्टेड हैं कि जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं अभी लाइफ में उस पर आप फोकस नहीं कर रहे हैं, या फिर इतने कुछ चीज़ों में डिस्ट्रैक्टेड हैं कि लाइफ में कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपके पास टाइम है कुछ करने का, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आपके आसपास एग्जिस्ट करती हैं, बट उन अपॉर्चुनिटीज़ को देख नहीं पा रहे हैं क्योंकि आप डिस्ट्रैक्टेड हैं। लाइफ में शायद आप उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जिन चीज़ों पे आपको फोकस करना ही नहीं चाहिए। तो यहाँ पे यूनिवर्स का मैसेज है कि अब आप you are failing to see a magical opportunity. या तो आप अपना पोटेंशियल नहीं देख पा रहे हैं या फिर कोई अपॉर्चुनिटी को देख ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि आपका दिमाग कहीं और है अभी। आ, और यहाँ पे ऐसा भी लिखा हुआ है कि आप अपने आसपास के कुछ लोगों को या अपनी ब्लेसिंग को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कभी-कभी, क्योंकि अगेन या तो आप डिस्ट्रैक्टेड हैं क्योंकि एक पर्टिकुलर चीज़ जो आप चाहते थे वो नहीं हुई है, उसके कारण आप लाइफ की बाकी अच्छी चीज़ों को देखना, देखने में फेल हो जाते हैं। एक मिसिंग कप है यहाँ पे, उसके चक्कर में जितने कप्स आपको दिए हैं यूनिवर्स ने उन सबको आप देख नहीं पाते हैं या फिर उनकी इम्पोर्टेंस को रियलाइज़ नहीं कर पाते हैं। ओके, तो यस, कुछ चीज़ मिसिंग है लाइफ में, बट इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी की ब्लेसिंग्स को आप इग्नोर कर दें या फॉर ग्रांटेड ले लें। ओके, तो अपॉर्चुनिटीज़ देखिए क्या है लाइफ में, अभी किस चीज़ पे फोकस करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, क्यों आप अपनी ब्लेसिंग्स को समझ नहीं पा रहे हैं। हम्म? Being, uh, bring fun into everything you do. Okay, तो यहाँ पे लाइफ को बहुत ज़्या-, ये मैसेज हर बार आता है बहुत सारे साइंस के लिए कि लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है। Um, you know, because हम, हमारी मेंटालिटी क्या होती है कि ये, ये पर्टिकुलर काम हो जाएगा उसके बाद हम खुश रहेंगे, वो पर्टिकुलर काम हो जाएगा उसके बाद खुश रहेंगे, ये पर्टिकुलर विश पूरी हो जाएगी उसके बाद खुश रहेंगे। ऐसा तो नहीं कि लाइफ को आपने बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लिया हो और आप छोटी-छोटी इन चीज़ों को एंजॉय करना भूल गए हैं लाइफ की, you know, because, अ, अभी मैं कल पता नहीं क्या देख रही थी ऑनलाइन और मुझे बहुत ही अच्छा मैसेज दिखा कि जब इंसान मरता है तब उसको रियलाइज़ होता है कि लाइफ के छोटे-छोटे मोमेंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, कोई पर्टिकुलर डेस्टिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो इसीलिए लाइफ आपकी, अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज़ के होने का इंतज़ार करेंगे तो लाइफ आपकी निकलती जाएगी, पर ज़िंदगी आपको आज में जीनी है, आपको आपके आज को बेहतर बता, बनाना है, आपको आपके आज को एंजॉय करना है, जितना आसपास है उसमें एंजॉय करना सीखिए। हमेशा ये मत सोचिए कि ये चीज़ हो जाएगी तब मैं खुश रहूँगी, ये विश हो, पूरी हो जाएगी तब मैं खुश रहूँगी। जितना कुछ मिला है उसी में आप बहुत ज़्यादा खुश रह सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें मिली भी हैं आपको, क्योंकि बार बार ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं कि ब्लेसिंग्स हैं आपकी लाइफ में, पर कई बार आप देख नहीं पाते हैं या रिकग्नाइज़ नहीं कर पाते हैं। और अगर बड़ा टास्क भी कोई अचीव करना है, आपके बड़े गोल्स हैं लाइफ में, तो भी उस गोल्स के जो प्रोसेस है, मतलब कि मेरे मेंटोर हमेशा बोलती हैं कि मैनिफेस्टेशन के प्रोसेस को एंजॉय करें, क्रिएशन के प्रोसेस को एंजॉय करें। इट्स मोर लाइक, मैं बहुत ही प्यारा सा एक एग्जांपल देती हूँ कि कोई पर कोई आर्टिस्ट है, वो अपनी पेंटिंग बना रहा है, हम्म, कोई आर्टिस्ट है वो अपनी पेंटिंग बना रहा है, तो वो ऐसा थोड़ी ना सोचेगा कि जब पेंटिंग बन जाएगी तो मुझे तभी खुशी होगी। वो आर्टिस्ट पेंटिंग बना रहा है क्योंकि उसको प्रोसेस में खुशी मिलती है, वो जो प्रोसेस होती है पेंटिंग बनाने की। तो ऐसे ही जो गोल्स आप अचीव करना चाहते हैं उसकी प्रोसेस में छोटी-छोटी खुशियाँ ढूंढिए, प्रोसेस को एंजॉय करिए। ऐसे ही मैनिफेस्ट जब आप कुछ करने की कोशिश करते हो तो उसके प्रोसेस को एंजॉय करिए, अपने मेडिटेशन को करिए, अपनी अफर्मेशंस को करिए, अपने वो कॉन्स्टेंटली खुद को पुश करना पड़ता है लाइफ की पॉजिटिव साइड देखने के लिए जब आप कुछ मैनिफेस्ट करने की कोशिश करते हो तो, क्योंकि कॉन्स्टेंटली आपके दिमाग को आपको पॉजिटिव रखना है, तो हर छोटी-छोटी पॉजिटिविटी को ध्यान में रखना पड़ता है। तो इसीलिए उस भी प्रोसेस को एंजॉय करें अगर कुछ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं कि वाह कितने सुंदर फ्लावर्स हैं, थोड़ी तो खुशी मिलती है ना देख के, तो आसपास क्या क्या चीज़ें हैं, या फिर जाइए अपने लिए एक फ्लावर खरीद के लाइए, I don't know. <laughs> तो छोटी-छोटी खुशियों को चेस करिए, ओके, अपने ड्रीम्स को पूरा करते करते। Walk away from dishonest associations, okay. और दूसरा सेंटेंस है realising that what you thought you wanted isn't the best choice for your happiness. तो सबसे पहले तो वॉक अवे करें, लेट गो करें आपके आसपास जो डिसऑनेस्ट लोग हैं उनको, जो लोग आपका अच्छा नहीं सोचते हैं, जिनकी इंटेंशंस आपके लिए अच्छे नहीं हैं, उन लोगों से थोड़ा अलग हों, एक डिस्टेंस बनाएं। दूसरी चीज़ कि आपको दिसंबर में ये रियलाइज़ होने वाला है या हो चुका है कि जो चीज़ पहले आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती थी, जो पहले आपकी विश थी, आपकी विश बदलते हुए अब दिख रही है। तो पहले जो चीज़ आप बहुत ज़्यादा चाहते थे, हो सकता है कि अब आप यूनिवर्स को ये बोले कि नहीं अब मुझे वो चीज़ नहीं चाहिए, अब मुझे उससे भी बेटर चीज़ चाहिए या फिर मुझे कोई और चीज़ चाहिए। बट येस, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो डिसऑनेस्ट लोग हैं, जो टॉक्सिक लोग हैं, उनसे आप एक डिस्टेंस बनाएं लाइफ में। A bright future manifested through hard work and creativity. आप अपने क्रिएटिविटी से और अपने हार्डवर्क से बहुत ही ज़्यादा ब्राइट फ्यूचर अपने लिए मैनिफेस्ट कर सकते हैं Pisces. ये डिवाइन का मैसेज है आपके लिए। और कौन सा मैसेज चाहिए? डिवाइन आपको खुद बोल रहे हैं कि आप में टैलेंट है और पोटेंशियल है। Success that comes from dedication and self discipline. याद है हम डिसिप्लिन के बारे में बात कर रहे थे, तो अगेन एक कार्ड है जो कि आपको ये बता रहा है कि आप सक्सेसफुल हो सकते हैं अगर आप डेडिकेटेड रहें और डिसिप्लिन्ड रहें तो। Okay, उसके बाद seek out an intellect solution to your problem. Okay, तो ये कार्ड में ये गाइडेंस है कि हमेशा um, दिल से डिसीजंस ना लें लाइफ के, you know कभी-कभी अपने इंटेलेक्ट को यूज़ करना, अपने दिमाग को यूज़ करना इक्वली इंपॉर्टेंट होता है। तो मेरे ख्याल से ये मैसेज इसीलिए आया है क्योंकि आप में से कुछ लोगों की लाइफ में आपको थोड़ा सा अभी प्रैक्टिकल सोचने की ज़रूरत है, थोड़ा सा अपने इमोशंस को साइड में रख के प्रैक्टिकल लाइफ में डिसीजंस लेने की ज़रूरत है। ओके pisces, उसके बाद में अगेन ये मैसेज आया, ये मैसेज पहले भी आया था कि आपके पास्ट से कोई फ्रेंड या कोई पर्सन रिटर्न हो रहा है। ओ my God, यहाँ पे बहुत ही लविंग एनर्जी, यहाँ पे यूनिवर्स का मैसेज है कि आपकी लाइफ में प्यार आ रहा है, आपकी लाइफ में केयर आ रही है और मल्टीपल लोगों के थ्रू आ रही है। तो आपकी लाइफ का एक ऐसा टाइम शुरू हो रहा है जहाँ पे काफ़ी सारे लोग आपको प्यार देंगे, आपकी केयर करेंगे, आपका ध्यान रखेंगे, आपके फ्रेंड्स, आपकी फैमिली, शायद कोई रोमांटिक पार्टनर। उसके बाद take the time to review the details carefully. Justice बता रहा है कि आपके अच्छे कर्मास आपको मिलेंगे, आपने जितना भी लोगों के लिए अच्छा किया है वो किसी ना किसी फॉर्म में आपके पास लौट के आएगा। तो कभी-कभी अगर आपको ऐसा फील होता है कि मैंने किसी के लिए इतना अच्छा किया पर वो वेस्ट गया है या फिर मेरी लाइफ में अच्छा क्यों नहीं हो रहा है, तो कभी ना कभी वो अच्छी चीज़ें आपको रिटर्न में लौट के आएंगी आपके पास और आप लाइफ में बैलेंस्ड फील करेंगे। तो अगर अभी ऐसा फील हो रहा है कि यूनिवर्स मेरे साथ आप ऐसे क्यों कर रहे हैं, <laughs> this and that हम अक्सर फील करते हैं, तो फील करने की ज़रूरत नहीं है। It's just a matter of time. Okay, आपका भी वो फेज़ आएगा जब आप लाइफ में हंड्रेड परसेंट फुलफिल्ड रहेंगे, कोई खालीपन नहीं रहेगी लाइफ में, कोई कमी नहीं रहेगी, आप कंप्लीट महसूस करेंगे। वो टाइम आएगा आपकी लाइफ में भी। ओके, ये आपके लिए अश्योरेंस है। उसके बाद <laughs> ओके, सो यहाँ पे यूनिवर्स बता रहे हैं कि आपकी लाइफ में कोई कोई कनेक्शन है जो कि बहुत ही प्यारा कनेक्शन है। ये कनेक्शन आपका कोई बेस्ट फ्रेंड हो सकता है या फिर आपके पेरेंट्स हो सकते हैं जो आपको प्यार देते हैं, आपको केयर देते हैं। उस कनेक्शन को फॉर ग्रांटेड मत लीजिए। ओके, तो अगर आप इतने ब्लेस्ड हैं कि आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स या कोई पर्सन आपको प्यार देता है, आपकी केयर करता है, तो उस चीज़ को बिल्कुल भी कभी भी फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, हमें हमेशा ब्लेस्ड फील करना है उस चीज़ के लिए। ओके, उसके बाद हमारे पास मैसेज है travelling lightly simplify your life. Life में आगे बढ़ने से पहले अपने बोझ को हल्का करें, बहुत ज़्यादा बोझ या बर्डन लेके लाइफ में आगे ना बढ़ें। जो चीज़ अननेसेसरी है उसको लाइफ से निकालें। मतलब कि दिवाली की सफाई करते हैं या फिर हम कभी भी घर में सफाई करते हैं तो कैसे सफाई करते हैं? जो फालतू की चीज़ें होती है उसे हटा देते हैं, कुछ चीज़ें डोनेट कर देते हैं, कुछ चीज़ें हम रद्दी में बेच देते हैं। तो जिस तरीके से घर की सफाई करते हैं वैसे ही अपनी लाइफ की सफाई करिए। जो अननेसेसरी टॉपिक्स हैं लाइफ में उसे हटाइए लाइफ से, जो अननेसेसरी लोग हैं लाइफ में उन्हें अपना टाइम देना बंद करिए, अपनी लाइफ को व्यवस्थित करिए। जैसे कि आप जब फ़्लाइट में जाते हैं एयरपोर्ट पे तो एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ लगेज, एक पर्टिकुलर लोड ऑफ लगेज ही आप ले जा सकते हैं। जैसे टेन के जीज़ अगर आप लगेज ले जा सकते हैं तो कई बार बैग अगर आपका टेन के जी से ज़्यादा भारी है, आपने बहुत सारा सामान रखा हुआ है, तो एयरपोर्ट पे वो लोग आपका बैग खाली करवाएंगे और बोलेंगे कि जितना फालतू का सामान है जो आप नहीं ले जाना चाहते हैं या फिर आप छोड़ सकते हैं उन्हें एयरपोर्ट पे ही छोड़ दीजिए, जिससे कि आपका लगेज हल्का हो और हम अलाउ कर सकें आपके लगेज को। तो ऐसे ही यूनिवर्स भी आपको कुछ बताना चाहते हैं कि जो अननेसेसरी सामान है, जो अननेसेसरी चीज़ें हैं लाइफ से, जो डिस्ट्रैक्शन है, जो लोग हैं, उन्हें लाइफ से निकालें, जिससे कि आप थोड़ा लाइट फील करें, थोड़ा फ्रेश फील करें और लाइफ में आगे बढ़ सकें। Okay, travel lightly, simplify your life, अपनी लाइफ को सिंपल बनाएं। अननेसेसरी अननेसेसरी प्रॉब्लम्स में या कॉम्प्लेक्सिटीज़ में आपको पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में है great adventure, take a risk, venture forward. Risk लें थोड़ा लाइफ में, आगे बढ़ें <laughs> और अपने कंफर्ट जोन से निकलें। ओके, उसके बाद है ग्रेस एंड ग्रैटिट्यूड। तो अगेन वही मैसेज है कि जितना ज़्यादा आप ग्रैटिट्यूड बोलेंगे, जितना ज़्यादा आप ब्लेस्ड फील करेंगे, उतनी ज़्यादा ब्लेसिंग्स आप लाइफ में मैनिफेस्ट करेंगे। Okay Pisces, this is it for this reading. इतना अच्छा लगा है आपकी रीडिंग करके, और इस रीडिंग से कोई भी वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Take good care of yourself and I will see you next time. Bye.